हेलो बच्चों, तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे difference between scalar quantities and vector quantities. बहुत सारे बच्चों को इसमें डाउट होता है, मुझे लगता है ये वीडियो देखने के बाद आपका डाउट एकदम क्लियर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चों, सबसे पहले हम बात करते हैं scalar quantities की। देखो, अगर मैंने आपसे पूछा कि आपकी हाइट कितनी है, तो क्या आप मुझे बोलोगे सर इन विच डायरेक्शन? मतलब हाइट बताने के लिए डायरेक्शन की जरूरत है क्या? नहीं है। आप बोलोगे सर मेरी हाइट है चार फीट, मेरी हाइट है पाँच फीट या मेरी हाइट है छः फीट, ऐसा बोलोगे, राइट? आप मुझे डायरेक्शन नहीं पूछोगे। या फिर मुझे भी किसी ने बोला कि सर आपकी हाइट कितनी है, मैंने बोला छः फीट, पाँच फीट, मैं डायरेक्शन नहीं बताऊंगा बिकॉज डायरेक्शन बताने की जरूरत ही नहीं है। सो हाइट को डिफाइन करने के लिए हमको सिर्फ चाहिए उसका मैग्नीट्यूड और उसके डायरेक्शन की हमें कोई भी जरूरत नहीं है, ठीक है। सो ऐसे फिजिकल quantities को बोलते हैं scalar quantities, जो सिर्फ उसके मैग्नीट्यूड पे डिपेंड होती है और डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं होती, ठीक है। हम और एक एग्जांपल लेते हैं। देखो, सपोज मेरे पास इस बॉटल के अंदर वाटर है, एक लीटर वाटर सपोज इसके अंदर, ठीक है। अभी मैंने आपको पूछा इसके अंदर कितना वाटर है, आपने बोला एक लीटर। अभी इस, मैंने इस, अ, बॉटल की डायरेक्शन चेंज किया, ऐसा किया। अभी मैंने आपसे पूछा बोलो इसके अंदर कितना वाटर है, आप फिर भी बोलोगे एक लीटर। मैंने उल्टा किया, फिर भी इसके अंदर एक ही लीटर वाटर है। मतलब इस बॉटल के अंदर जो वाटर है उसका जो वॉल्यूम है वन लीटर, वो डायरेक्शन के साथ चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। It does not depend on the direction, it only depend on its magnitude. मतलब एक लीटर है, किधर भी जाओ एक ही लीटर होगा इसके अंदर, राइट। सो डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं कर रहा है। So once again it is a scalar quantity, volume is a scalar quantity because volume does not depend upon its direction, ठीक है। सो ये भी एग्जाम्पल हो गया scalar quantities का। हमने पहला देखा height is a scalar quantities, हमने बाद में फिर से देखा volume is a scalar quantities, ठीक है। हम और भी scalar quantity के एग्जाम्पल, अ, यहाँ पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले जरा बात करते हैं vector quantities के बारे में। अभी बच्चों मैंने आपको बोला यहाँ पे एक चेयर है, सपोज क्लासरूम में चेयर थी, मैंने बोला आपको, अ, उस चेयर पे फोर्स लगाओ, तो आप मुझे पूछोगे सर कौन से डायरेक्शन में फोर्स लगाना है, इधर लगाना है, इधर लगाना है, किधर लगाओ, ईस्ट में लगाओ, वेस्ट में लगाओ, साउथ ईस्ट में लगाओ, पूछोगे ना आप मुझे डायरेक्शन। ओके, इसका मतलब फोर्स को, force is depend on its magnitude as well as direction, right. अगर मुझे कोई यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है उसको मुझे इधर, अ, पुश करना है तो मुझे इधर से फोर्स लगाना पड़ेगा, राइट। अगर मैं उधर से फोर्स लगा तो वो तो इधर चली जाएगी, जो मुझे काम करना था वो होगा नहीं, बिकॉज मुझे चेयर को इधर लेके जाना था, मैं उधर से फोर्स लगा तो वो इधर चली जाएगी, राइट। इसका मतलब फोर्स डिपेंड कर रहा है उसके मैग्नीट्यूड एज वेल एज उसके डायरेक्शन के ऊपर, ठीक है। सो ऐसे फिजिकल quantities जो मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन दोनों पे डिपेंड करती है, ऐसे quantities को बोलते हैं vector quantities. अभी हम scalar और vector quantities with the help of distance and displacement समझ लेते हैं। देखो सपोज मेरे पास ए पाथ है, कोई पाथ है, ये पाथ है सपोज कोई रास्ता है, यहाँ से लेके ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक कोई रास्ता है सपोज, और इस रास्ते की पूरी लेंथ, मतलब ये पूरी पाथ लेंथ सपोज एक किलोमीटर है, पाथ लेंथ एक किलोमीटर सपोज, मतलब ये पूरा, ये जो पूरा लेंथ है ना एक, एक किलोमीटर सपोज। अभी मैंने आपसे पूछा, बोलो यहाँ पे डिस्टेंस कितना है, तो आप क्या बोलोगे मुझे, डिस्टेंस कितना हो जाएगा? डिस्टेंस होता है टोटल पाथ लेंथ, पाथ की पूरी लेंथ को डिस्टेंस बोलते हैं। तो यहाँ पे पाथ लेंथ एक किलोमीटर है, इसलिए डिस्टेंस भी हो जाएगा एक किलोमीटर। लेकिन मैंने आपसे पूछा, ओके बोलो फिर यहाँ पे displacement कितना है, तो displacement क्या होता है, it is a shortest distance between starting and end point. तो यहाँ पे displacement हो जाएगा ए वाला, ये वाला, इधर जाने की जरूरत ही नहीं, ये displacement हो गया। स्टार्टिंग पॉइंट और, अ, एंड पॉइंट का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हो गया। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमेशा स्ट्रेट लाइन होती है। So that will be the displacement. Suppose इसकी वैल्यू कुछ, अ, 200 मीटर है, ऐसा हम एज्यूम करते हैं, तो यहाँ पे displacement हो गया 200 मीटर। हाँ, अभी मैंने ये आपको क्यों बताया बच्चों, scalar और vector quantities के लिए क्यों बताया, बिकॉज जो डिस्टेंस होता है वो scalar quantity होती है और displacement vector quantities होती है। कैसे? अभी मैंने इसी पाथ को थोड़ा चेंज कर लिया, मैंने ऐसा किया, ये पॉइंट सपोज यहाँ पे, और मैंने इस, इसी पाथ को सेम लेंथ है उसको कुछ ऐसा कर दिया, यहाँ तक कर दिया, B, B point, A point यहाँ पे, बी पॉइंट यहाँ पे, इसकी लेंथ फिर से एक किलोमीटर है, फिर से एक किलोमीटर है लेंथ उसकी, ठीक है। अभी यहाँ पे डिस्टेंस तो फिर से एक किलोमीटर ही आएगा फिर पाथ लेंथ, लेकिन displacement देखो बच्चों, displacement चेंज हो गया बिकॉज अभी displacement की वैल्यू तो बढ़ गई, shortest distance between starting and end point अभी कुछ वो बढ़ गया, सपोज अभी हो गया सपोज 800 मीटर। ऐसा क्यों हो गया? बिकॉज अभी मैंने उस पाथ की डायरेक्शन चेंज कर दी, पहले मैंने यहां से जाते वक्त यहां तक लाया और बाद में इसको इधर घुमा दिया, इधर चला गया मैं, और अब दूसरे केस में मैंने क्या किया, उसको इधर चला गया मैं, उस पाथ को मैं इधर लेके गया। तो जैसे ही मैंने पाथ चेंज किया वैसे displacement भी चेंज हो रहा है। पाथ की डायरेक्शन जैसे ही चेंज कर ली, displacement की वैल्यू भी चेंज हो गई। पहले मैंने यहां से देखो, यहां से मैं इधर चला गया था तो displacement 200 मीटर आया, अभी मैं यहां से इधर चला गया, दूर चला गया, तो displacement 800 मीटर हो गया, ठीक है। सो, इसका मतलब displacement depend upon magnitude as well as direction, that's why displacement is a vector quantity, ठीक है। और स्केल और डिस्टेंस सेम है, इधर भी एक किलोमीटर था, इधर भी एक किलोमीटर है, बिकॉज डिस्टेंस होता है पूरे पाथ की लेंथ, वो तो सेम ही एक kilometre. So distance is a scalar quantity because it depends upon only its magnitude. और यहाँ पे आपको जो वैल्यू दिख रही है ना बच्चों, इसी को बोलते हैं मैग्नीट्यूड, समझे? ये जो वैल्यू 1 किलोमीटर, इस, इसको बोलते हैं मैग्नीट्यूड। अभी फिर से सपोज कोई force है, force होगा suppose, uh, 3 newton in east direction, 3 metre in east direction में लगाओ आप force, तो यहाँ पे 3 न्यूटन हो गया मैग्नीट्यूड और ये ईस्ट ये हो गया डायरेक्शन, मतलब force डिपेंड कर रहा है बोथ, uh, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, ठीक है। So this is a vector quantity. वैसे displacement भी आप यहाँ पे आपने बोल दिया 2 मीटर और आप आगे डायरेक्शन भी बताओगे 2 मीटर इन वेस्ट डायरेक्शन, Two metre in north direction, ऐसा आपको बोलना पड़ेगा displacement के लिए, ठीक है। So displacement is a vector quantity, force is a vector quantity, ठीक है। हाँ, अभी हम थोड़ा समराइज करते हैं, दो कॉलम बनाते हैं और समराइज करते हैं दोनों को। हाँ, तो मैं इधर लिखता हूँ scalar और इधर लिखता हूँ vector. सबसे पहले डेफिनेशन क्या है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा लिखना पड़ेगा, राइट। सो डेफिनेशन क्या है scalar की, the physical quantity which depend upon only its magnitude and not on direction, that physical quantity is called scalar quantities, ठीक है। Depend upon, depend upon magnitude only, depend upon magnitude only, उनको बोलते हैं scalar quantities. और जो physical quantity which depend upon magnitude as well as direction, depend upon magnitude as well as direction, magnitude as well as direction, इसको बोलते हैं vector quantities. इनके एग्जांपल्स आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। पहले समझ लो, अभी ये वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि scalar और vector में क्या फर्क होता है। अभी उनके एग्जांपल देखो, scalar के एग्जांपल जैसे मैंने आपको बताया डिस्टेंस होता है scalar quantities, बाद में मैंने बोला आपको, अ, वॉल्यूम होता है scalar quantity, इधर मैंने क्या बताया आपको, इधर, अ, force is a vector quantity, बाद में displacement is a vector quantity. वैसे ही मोस्ट कॉमन एग्जांपल है स्पीड। स्पीड भी होता है बच्चों scalar quantity, because speed का फार्मूला, फार्मूला क्या होता है, it is a change in distance upon time, change in distance upon time. अभी फार्मूला स्पीड का है डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस क्या होता है बच्चों, it is the total length of path, चाहे आप किधर भी जाओ डायरेक्शन पे वो डिपेंड नहीं करता है। So distance is scalar quantity और स्पीड डिपेंड कर रही है डिस्टेंस के ऊपर, that's why speed is also scalar quantity, ध्यान में रखो, मोस्ट कॉमन एग्जांपल है। बाद में चार्ज, चार्ज भी होता है बच्चों scalar quantity, ठीक है। नेक्स्ट इधर देखो डिस्प्लेसमेंट हो गया, displacement is vector quantity. बाद में velocity, velocity क्या होता है बच्चों, velocity होता है change in displacement upon time, change in displacement upon time. तो जैसे जैसे डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा विद डायरेक्शन, वैसे वैसे velocity भी तो चेंज होगी। इसका मतलब अगर डिस्प्लेसमेंट डायरेक्शन पे डिपेंड करता है तो velocity भी करेगी डायरेक्शन पे डिपेंड, ठीक है, because velocity displacement पे डिपेंड कर रही है। So that's why velocity is also vector quantity, ध्यान में रखो, ठीक है। बाद में acceleration, acceleration is also vector quantity, because acceleration क्या होता है बच्चों, it is change in velocity upon time. अब velocity डायरेक्शन पे डिपेंड कर रही है, डायरेक्शन के साथ चेंज होगी तो एक्सेलरेशन भी तो चेंज हो जाएगा। So that's why acceleration is also vector quantity, ठीक है। अभी लास्ट, लास्ट एक देखो टेम्परेचर, टेम्परेचर का बहुत इंटरेस्टिंग है बच्चों। टेम्परेचर अगर आप सिर्फ टेम्परेचर बोलते हो, बोलो टेम्परेचर scalar या vector, तो आप बोलोगे scalar, because टेम्परेचर के लिए डायरेक्शन की जरूरत नहीं। आप बोलोगे, मैंने पूछा कितना टेम्परेचर है, आप पूछोगे मुझे इन विच डायरेक्शन सर, नहीं, आप सीधा बोल दोगे सर 27 डिग्री सेल्सियस, 30 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। लेकिन जो टेम्परेचर चेंज होता है, जो सो टेम्परेचर scalar quantity, लेकिन जो टेम्परेचर चेंज होता है, टेम्परेचर चेंज, मैंने पूछा आपको, बोलो टेम्परेचर चेंज क्या है, scalar है vector? तो आप बोलोगे sir it is a vector. Why? Because temperature change upward भी हो सकता है, डाउनवर्ड भी हो सकता है, टेम्परेचर बढ़ भी सकता है या घट भी सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है। सो, उसके लिए टेम्परेचर डिपेंड्स अपॉन डायरेक्शन, एक, एक तो अपवर्ड या फिर downward temperature change. So that's why temperature change is a vector quantity, लेकिन temperature is a scalar quantity. ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो जाएंगे यहाँ पे। ठीक है, सो, सो अभी मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा difference between scalar and vector. अगर आपको कुछ भी डाउट है रिगार्डिंग this, आप कमेंट में कमेंट कर सकते हो या फिर मुझे इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए रुकते हैं यहाँ पे। Take care, bye bye.